Hello friends, welcome to High Study. DDA Delhi Development Authority की ओर से एक एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा ASO की पोस्ट के लिए, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की पोस्ट के लिए। ये एग्ज़ाम आप लोगों का ट्वेंटी फाइव ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो रहा है और जिनका भी एग्ज़ाम ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को है उनका admit card जारी कर दिया गया है। आप लोग अपना admit card kaise download कर सकते हैं तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो ये जो साइट मैंने ओपन कर रखी है DDA की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स के कमेंट सेक्शन में दोनों जगह अवेलेबल हो जाएगा, जहां से आप लोग जा करके इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा जो मैंने ओपन कर रखा है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, उसमें सबसे पहले आप लोगों को लॉगिन करना होगा। लॉगिन में आप लोग को यहाँ पर अपनी यूज़र आईडी भरनी है। यूज़र आईडी कहाँ से मिलेगी, तो ये मिलेगी आप लोगों को अपनी ईमेल आईडी पर मेंशन है, जहाँ पर DDA की ओर से आप लोगों को कंफर्मेशन ईमेल आई होगी, आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग अपना पासवर्ड भरिएगा। पासवर्ड भरने के बाद यहाँ पर आप लोग अपना कैप्चा भरिएगा। जो यूज़र आईडी स्टार्ट होगी वो DDA से स्टार्ट होगी। तो ये यूज़र आईडी है। कैप्चा फिल करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अगर कोई अपनी यूज़र आईडी या पासवर्ड भूल चुका है तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। पासवर्ड चेंज करना है तो यहाँ पर क्लिक करिएगा। तो ये सारी डिटेल भरने के बाद आप लोगों को लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो मैं आप लोगों के लिए कैप्चा भर देता हूँ। तो मैंने कैप्चा फिल कर लिया है। कैप्चा फिल करने के बाद आप लोगों को लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने एक पॉपअप आएगा जिसमें यह बताया जाएगा कि आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। उसके बाद इसको क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद आप लोग इसमें क्या करना है, आप लोगों को इसमें तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, एप्लीकेशन डिटेल और exam detail and help desk. तो आप लोगों को किस पर जाना है, एग्जाम डिटेल पर जाना है। तो मैं आप लोगों के लिए एग्जाम डिटेल पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही आप लोग एग्जाम डिटेल पर क्लिक करेंगे तो आप लोग नीचे स्लाइड करिएगा और जो आपका एग्जाम होगा पच्चीस, छब्बीस, ट्वेंटी नाइन एंड छः आठ अक्टूबर को कंडक्ट करवाया जाएगा। टोटल पाँच दिन आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग को डेट मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को एक ब्लू कलर में दिखाई देगा ई admit card. तो यहाँ से आप लोग अपना admit card download करने के लिए इस पर क्लिक करिएगा। तो जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन आएगा और ये आप लोग का जो admit card है वो डाउनलोड हो चुका है। तो डाउनलोड हो चुका है। तो ये मैंने आप लोगों के लिए जो admit card है वो ओपन कर लिया है। तो ये admit card है, इस तरीके से आप लोग डाउनलोड करिएगा। इस कैंडिडेट का जो एग्ज़ाम है मैं आप लोग को बता देता हूँ, इसका एग्ज़ाम होगा पच्चीस सितंबर को और रिपोर्टिंग टाइम रहेगी आप लोग की दस ए एम, एग्ज़ाम ग्यारह ए एम और जो एग्जैक्ट टाइमिंग रहेगी साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह। तो ये एग्ज़ाम था, ये पहली शिफ्ट होगी, ये सेकंड शिफ्ट होगी मेरे हिसाब से। तो पच्चीस सितंबर को इस कैंडिडेट का एग्ज़ाम होगा। तो इस तरीके से आप लोग अपना admit card को डाउनलोड कर लीजिएगा। ये exam pattern भी इन्होंने दे रखा है कि दो सौ नंबर का पेपर होगा, एक घंटे का टाइम रहेगा और हर एक सब्जेक्ट से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्या क्या लेकर जाना है तो मैं उसके लिए आप लोगों के लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो ये सारी चीज़ें थी जो आप लोग को ध्यान रखनी है। इस तरीके से आप लोग अपना admit card को डाउनलोड कर पाएंगे। किसी भी कैंडिडेट को अपना admit card download करने से रिलेटेड अगर किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो कैंडिडेट कमेंट करके पूछ सकता है, उसका रिप्लाई उसको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.